नमस्कार, फर्स्ट इंडिया के खास कार्यक्रम aamne samne में आपका स्वागत है। अभी कुछ ही समय पहले भारतीय जनता पार्टी को राजस्थान की जनता ने विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में ऐतिहासिक सफलता दिलाई, लेकिन नौ महीने के इस शासन के दौरान हुए उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी कहीं जनता के मन से उतर गई। आखिर में इन 300 दिनों में राजस्थान का शासन और देश का शासन कैसे रहा, इन सब सवालों के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ उपस्थित हैं राजस्थान सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री Arun Chaturvedi. अरुण जी, हाल ही में उपचुनाव हुए, जिस जनता ने पिचहत्तर प्रतिशत रिजल्ट दिया था भाजपा के पक्ष में, आज पिचहत्तर परसेंट खिलाफ आ गया, ऐसा क्यों हुआ?
ये बात सही है कि उपचुनाव के परिणाम हमारे पक्ष में नहीं गए, लेकिन मैं इसको कहूँगा केवल कई बार क्या होता है कि जो जीता वो सिकंदर वाली बात यहाँ पर है। पहली बात तो ये तीनों ये चार जो चुनाव हुए थे वो प्रदेश के सरकार के लिए मैंडेट नहीं था। लोग उपचुनाव जो होता है बहुत छोटे छोटे मुद्दों पर स्थानीय विषयों को लेकर के चलता है और मुझे लगता है कि बड़ा कारण ये रहा कि हम उन चुनाव में स्थानीय कारणों के कारण से, इनमें जातिवाद भी रहता है, कोई और कई फैक्टर होते हैं जो चलते हैं, उन सब समीकरणों का कहीं ना कहीं संतुलन ठीक नहीं बैठा, इस कारण हमारे चुनाव का परिणाम रहा।
पर अरुण जी, बड़ा सवाल ये उठता है कि
फिर भी मैं इस बात को मानता हूँ क्योंकि चुनाव हमारे खिलाफ गया है, कहीं ना कहीं हमें आत्मालोचन करने की ज़रूरत है और उसको पार्टी ने उस प्रक्रिया को शुरू किया है। दो दिन पहले ही जो चुनाव से जुड़े नीचे तक के कार्यकर्ता थे उन सबको बुलाया है, सबसे अपन उनकी क्या फीडबैक था उसकी जानकारी ली है और निश्चित रूप से एक रोड मैप बना करके धीरे धीरे हम उन चीज़ों को ठीक करने के लिए।
क्या कारण है अरुण जी, जब चुनाव की घोषणा हुई थी उपचुनावों की, तब कहा गया था कि राजस्थान सरकार के कामकाज पर जनता साथ खड़ी है और जनता हमारे पक्ष में खड़ी होगी, लेकिन जब परिणाम आता है तो वही आपकी पार्टी ये बोलने लगती है कि नहीं, ये लोकल मुद्दों का चुनाव था, ये लोकल पे चुनाव था, ये राजस्थान सरकार का चुनाव नहीं था। ऐसा क्यों कहती है?
नहीं, ये तो बड़ी सीधी चीज़ है, इसको आज नहीं कभी भी लें यही चीज़ निकल के आई। बहुत छोटा चुनाव होता है और एक लोक चुनाव के ऊपर केवल वहाँ पर पूरा केंद्रित होता है। तो राजस्थान सरकार के काम के बारे में मैंडेट नहीं, वैसे भी किसी भी सरकार का आकलन कोई नौ महीने के कालखंड में नहीं हो सकता। हम पाँच साल का मैंडेट लेके आए हैं राजस्थान में और पाँच साल बाद जब हम जनता के बीच में जाएंगे तो अपना रिपोर्ट कार्ड जनता के सामने रखेंगे, इन इन वादों को लेकर हम गए थे, हमने पाँच साल में ये काम किया है और अब आप जनता का
पर अरुण जी, आपके तो एक मंत्री हैं, जनजाति मंत्री नंदलाल मीणा, उन्होंने कहा था कि नौ महीने का तो समय दीजिए, नौ महीने में तो क्या गर्भ निकलेगा ये पता लग जाएगा, और तीन सौ दिन यानी कि नौ महीने पूरे हो चुके हैं, लेकिन जो रिजल्ट आया,
नहीं, हम इससे परेशान नहीं, हमने इससे और हमें मिशन की भावना बढ़ी हमारी, जिस उद्देश्य को लेकर के राजस्थान में शासन में आए थे। देखिए, धरोहर में हमें बहुत सारी कमजोरियाँ मिली हैं, मैं उसकी चर्चा करूंगा तो कहेंगे आपको लगेगा कि मैं शायद पिछली बातों को पिछली सरकार पर डोलना चाहता हूँ, लेकिन धरोहर में हमें घाटा मिला है। हमें धरोहर में ऐसा पॉलिसी पैरालिसिस का जो हम आरोप लगाते तो पूरी तरह पॉलिसी पैरालिसिस देखिए, हम बिजली का उत्पादन उन दोनों नहीं हुआ, बिजली का डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम ठीक नहीं था, शिक्षा का ढांचा पूरी तरह बिगड़ गया, हमारे कहीं ना कहीं फाइनेंशियल मैनेजमेंट को पूरी तरह कंट्रोल नहीं किया गया। एक तरह सारी चीज़ें हैं।
एक बार उन सब चीज़ों को डर्रे पर लेके आना और फिर अपनी गति देने का काम सरकार कर रही है।
पर अरुण जी 300 दिन काफ़ी होते हैं, उसमें कम से कम जनता को ये विश्वास तो दिलाया जा सकता था कि जो सरकार है वो सही दिशा में आगे बढ़ रही है और आने वाले दिन अच्छे दिन आ सकते हैं, लेकिन अच्छे दिन आए नहीं और अच्छे दिन की विश्वास भी नहीं बन पा रहा है।
मैंने कहा, मैंने आप कहा कि राजस्थान सरकार के कामों के ऊपर मैं नहीं था, मैं फिर उसके ऊपर आता हूँ। स्थानीय मुद्दे बहुत ज़्यादा थे। मैं कई जगह, कई उदाहरण हो सकता है कि कहीं प्रत्याशी चयन में हमसे कोई गलतियाँ रही हैं, जिनको कहीं ना कहीं समय पर हमें ध्यान देना चाहिए था। बहुत बड़ा कारण बना, वेयर में एक बहुत बड़ा कारण प्रत्याशी चयन रहा है, जिसमें हम हारे भी बहुत बड़े मार्जिन हैं, पच्चीस हज़ार कार्यकर्ताओं ने कसर नहीं रुकी, जनता में विरोध नहीं था, लेकिन कहीं ना कहीं मुद्दा था उनकी उम्र का, उनके स्वास्थ्य का, और उस विषय को हम कहीं दूर नहीं कर पाए लगातार।
यानी कि मन मर्जी से जो सिलेक्शन है वो भी एक बड़ा कारण है। लेकिन लेकिन कांग्रेस कहती है, लेकिन कांग्रेस एक कहती है अरुण जी कि जिस तरह से कांग्रेस ने समाज सेवी योजनाएँ, जो अच्छी जनहित की योजनाएँ शुरू की थी, उनको राजनीतिक तौर पे पलीता लगा दिया इस सरकार ने और उसका खामियाजा इन उपचुनाव में भुगतना पड़ा है।
नहीं, मनमर्जी नहीं, मैंने पहले भी कई बार कहा है, मैं फिर आपके चैनल के माध्यम से दोहराना चाहता हूँ। ये जो लगातार लोकसभा चुनाव से पहले भी कांग्रेस ने इसी को मुद्दा बनाया था, 25 के 25 सीटें भारतीय जनता पार्टी की आई, कांग्रेस पर एक सीट पर नहीं जीत पाई। एक योजना है जो उसका आरोप लगता है वो मेरे विभाग से संबंधित है, उन्होंने कहा कि पेंशन योजना बंद कर दी। पेंशन योजना पिछली सरकार ने चालू की, ऐसा नहीं चालू की होगी, उन्होंने महाअभियान चलाया। पेंशन की योजना तो बहुत पुरानी है, उस अभियान की हालत यह है कि जब हम आए सरकार में, मैं जब मंत्री बना, एक चीज़ को हमने देखा, ध्यान में आता है कि उसमें तीन महीने चार महीने में पेंशन पहुंचती है। जब हम भरतपुर संभाग में पहली बार गए, बाड़ी के मैं गाँव में घूम रहा था, लोगों ने कहा तीन चार महीने में आती है, एक महीने के पैसे डाकिया ले लेता है। अलग अलग हमारी सरकार को जो हमने देखा 125 करोड़ रुपए हमें केवल मनी ऑर्डर के कमीशन के नाते डाक विभाग को देने पड़ते हैं। हमने तुरंत उसको रिव्यू किया, ऑनलाइन सिस्टम किया, बैंक अकाउंट खोले, और बैंक अकाउंट खोलने के मैं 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 पूरी बात मेरी पूरी, हमने कहा कि उस बैंक अकाउंट खोल करके हमने नियम बना दिया कि ऑनलाइन कर रहे हैं, ऑनलाइन करते ही प्रति माह पेमेंट उनका डायरेक्ट जाएगा उनके पास, कमीशन 125 करोड़ हमारा बचेगा, उसको हर महीने अपना पैसा मिलेगा।
पर लोग आज भी पेंशन का तो इंतजार कर रहे हैं।
बीच में अगर कोई लेन देन की बात है उसको भी समाप्त करेंगे। भामाशाह के साथ जोड़ा है, दिसंबर जनवरी तक इस काम को हम पूरा कर लेंगे। अभी भी लगभग लगभग चालीस हज़ार चालीस परसेंट के आसपास लोगों के बैंक अकाउंट हम खोल चुके हैं। जैसे मैं पाली का है, पाली में जो पाली शहर के जितने हैं बैंक अकाउंट खोल गए, उन सबको ऑनलाइन पेमेंट जा रहा है अभी भी। तो इस सिस्टम को ला करके हम उनकी जो कमियां थी उनको दूर करने का काम कर रहे हैं।
पर, पर अरुण जी, अरुण जी बड़ी बात यही है कि अभी आपने भामाशाह की बात की, भामाशाह के अकाउंट जिस तरह से खोले जा रहे हैं, जिस तरह से वहाँ लोगों से पैसे लिए जा रहे हैं, कई जगह गलत कार्ड बनाए जा रहे हैं, तमाम तरह की समस्याएँ वहाँ आ रही हैं। ऐसे में क्या लगता है कि पाँच सालों में आप इन सब वृद्धों को एक कार्ड दे पाएंगे, उसके माध्यम से ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे? यदि इतनी लेट भी लगा देंगे, पाँच साल भी लगा देंगे, तो जो तत्काल लाभ वृद्धों को मिलना चाहिए, जो बुजुर्गों को मिलना चाहिए, वो तो नहीं मिल पाएगा।
प्रताप जी, पहली बात तो हमने इस चुनाव के आखिरी मौके पर कार्यक्रम शुरू नहीं कर रहे हैं।
कांग्रेस ने आखिरी मौके पर कार्यक्रम शुरू किए थे चुनाव के लाभ से। हमने सरकार के शुरुआत के दिनों में शुरू किए हैं। निश्चित रूप से इतने बड़े पैमाने पर जब हम नीचे ब्लॉक तक जा रहे हैं, पंचायत तक लेके जा रहे हैं, लोगों के अकाउंट खोलने की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं इतने बड़े अभियान में छोटी मोटी कमियां रहेंगी, प्रोसीजर की भी रहेंगी, टेक्निकल स्टाफ की भी कमी रहेंगी, उनको दूर करने की प्रक्रिया भी साथ साथ चल रही है। आज आप देखते हैं जो भी आज इसके माध्यम से कार्ड बन रहे हैं भामाशाह के, भामाशाह के कार्ड बनने के बाद चार स्तर पर उसका वेरिफिकेशन होता है और जब पूरी तरह से चौथे स्तर पर भी जब वेरीफाई हो जाता है तब उसको कार्ड दिया जाता है।
पर अरुण जी, भामाशाह कार्ड को लेकर भी कोई टाइम बाउंड प्रोग्राम नहीं है, कोई टाइम लिमिट तय नहीं की गई है कि
हमने दिसंबर तक तय किया है, दिसंबर तक सरकार ने कहा, मुझे लगता है दिसंबर तक अधिकांश काम निपटेगा।
लेकिन लेकिन
उसके बाद भी कोई रहता है तो नीचे ब्लॉक लेवल पे उनका लगातार कैंप चलेंगे। कभी जैसे आधार कार्ड का सिस्टम था, बड़ा अभियान के रूप में चला, लेकिन उसके बाद में एक जगह पे कोई भी ऑफिस में आकर के अपना आधार कार्ड बनवा सकता है, इसके साथ भी वो सिस्टम जोड़ा गया।
पर अरुण जी, सबसे बड़ी समस्या यही आ रही है कि जो वृद्ध और जो बुजुर्ग, उसके पास पैसे कैसे भी पहुंच जाते थे और बड़े गर्व के साथ वो अपने गांव में सीना उठा के चलता था। जब बहू बेटी घर में आती थी तो उसके हाथ में दस ग्यारह रुपये वो अपनी मर्जी से दे सकता था। आज पिछले छः महीनों से वो वृद्ध तरस रहा है आखिर में,
नहीं, आपका ये गलत है, छः महीने नहीं, सितंबर तक का पेंशन का पूरा भुगतान सरकार की तरफ से भेज दिया गया है। आज हम सितंबर बैठे, अगस्त तक का सब चला गया, सितंबर का अक्टूबर में जाएगा। ये पूरा पेमेंट सब जगह का हो चुका है। केवल उसमें डिले जो हुई वो इस कारण से हुई, उसमें क्लॉज है जो पिछली सरकार डाल के गई थी वेरिफिकेशन का, आदमी को कि मैं जिंदा हूँ उस बात का वेरिफिकेशन का देना पड़ता है। मार्च में देना पड़ता था, उस समय लोकसभा आई तो जून तक गया, जून को बढ़ा के हमने सितंबर तक बढ़ा दिया है। और अभी भी क्योंकि भामाशाह के साथ जोड़ा हुआ है, काम जल्दी नहीं होगा, इसलिए अगले मार्च तक के इस काम को हम इस इस वेरिफिकेशन मनी ऑर्डर के थ्रू जाता है पैसा।
तो यानी कि उनको कैश पेमेंट हो रहा है।
जिनके बैंक अकाउंट खुल गए हैं उनको आज भी ऑनलाइन पेमेंट जा रहा है।
लेकिन फिर क्यों ऐसी आवाज़ उठ रही है कि हमें पैसा नहीं मिल रहा है?
बीच में आया ये जो मैंने कहा ना, समय बढ़ाने का समय था, इसकी फाइल को जाके और फाइनेंस निकलने में थोड़ा पंद्रह बीस दिन का समय लगा। मैंने पहले जून तक था, जून को बढ़ा के हमने सितंबर किया और इस प्रक्रिया के कारण से थोड़ा समय लगा, लगभग एक डेढ़ महीने का विलंब उसमें हुआ है। लेकिन आपको दिक्कत नहीं है, हमने नीचे कर चुके हैं।
अरुण जी, एक और बड़ी एक एक और बड़ी योजना जो गहलोत सरकार ने शुरू की थी वो मुफ्त दवा योजना। मुफ्त दवा योजना से सैद्धांतिक रूप से तो ये सरकार भी सहमत है, लेकिन जब आदमी जाता है, मरीज जाता है तो दवाएं नहीं मिलती, दवाओं की कोई व्यवस्था नहीं है, कोई मॉनिटरिंग करने वाला नहीं है। जिस तरह से अशोक गहलोत की गवर्नमेंट में मुफ्त दवा योजना एक बेहतर तरीके से चल रही थी, उसको और बेहतर बनाने की बात हुई थी, लेकिन दवाएं गायब हैं, लोगों को मिल नहीं रही।
मुझे नहीं लगता ये जो कमियां आप बता रहे हैं पहले भी थी। इतने बड़े पैमाने पर जब चलता है तो कहाँ से सप्लाई होगी, कौन से किस कौन सी फैक्ट्री से आएगी, किस स्टॉकिस्ट से आएगी, इन सब में कई बार कई तरह की दिक्कतें आती हैं। कोई अगर मान लीजिए उदाहरण के लिए आसाम से कोई चीज़ आने वाली, बाढ़ आ गई, आपके पंद्रह दिन के लिए ट्रांसपोर्टेशन रुक जाएगा। कश्मीर से अगर सेब आता है तो कश्मीर में जिस तरह की स्थिति आई उसके कारण डिले होगा तो होगा।
लेकिन उसे जांच करा के उसको सही करने की बात हुई थी, जांच की तो रिपोर्ट आज तक आई नहीं और व्यवस्थाएं और बिगड़ती जा रही हैं और मरीज घूम रहा है, फिर वापस डॉक्टरों के, उन्हीं प्राइवेट डॉक्टरों के चक्करों में आ गया है।
लगातार नहीं, लगातार इसको मैं लगातार इस बात की मॉनिटरिंग, दुर्भाग्य यह है कि जिस समय पिछली सरकार ने मुफ्त दवा योजना, मुफ्त जांच योजना चालू की, उन्होंने इसके ये इस बात का ध्यान नहीं रखा कि इसके लिए जो आधारभूत ढांचा होना चाहिए था वो पहले खड़ा नहीं किया है। इस कारण कई दिक्कतें आ रही हैं। अब सरकार उन चीज़ों को ठीक करके और अच्छे सुव्यवस्थित तरीके से चले इस दिशा में काम कर रही है।
गहलोत सरकार ने एक तीर्थ यात्रा, बुजुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा की व्यवस्था की थी, उसको लेकर आपकी सरकार पीछे खिसकती हुई नजर आ रही है। आप तो एक क्लॉज और लगा दिया कि जो सरकारी कर्मचारी हैं उनके जो माँ बाप हैं उनको नहीं मिलेगी ये सुविधा,
मैं ये तो नहीं जानता कर्मचारी वाला, क्योंकि मेरे पास सीधे इसकी जानकारी नहीं, आप कह रहे हैं, लेकिन मैंने पाँच सात दिन दस दिन पहले देखा होगा, शायद आपके चैनल पे ही देखा कि एक नया लॉट जो वृद्धों का तीर्थ यात्रा पर जाने वाला है उसकी तारीख तय थी, इन जगहों पर जाएगा, इस ट्रेन से जाएगा, ये सारी जानकारी आई थी। तो सरकार दोनों चीज़ नहीं हो सकती। सरकार आप कहते हैं बंद कर दी गई योजना और दूसरा चल भी रही है लोग ना।
पर उसमें इतनी इतनी क्लॉज लगा दी गए हैं कि वृद्धों में भी बीच में बाइफर्केशन कर दिया गया है, ये वृद्ध जाएगा ये वृद्ध नहीं जाएगा।
मैं मुझे इसके बारे में फर्स्ट हैंड नहीं, क्योंकि मेरे विभाग का विषय नहीं और ये जानकारी नहीं है, मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैं व्यक्तिगत रूप से मेरे एक लगता है जिस व्यक्ति में सामर्थ्य है उसको और जिसमें सामर्थ्य नहीं है उसको हम कभी एक इक्वेट करके नहीं देख सकते। इसको तो समाज में डिस्टिंग्विश करना पड़ेगा। एक बीपीएल का है, एक एपीएल का है। अगर हम बीपीएल के बराबर की सुविधाएं एपीएल को देने की बात करेंगे तो कहीं ना कहीं हम अपने जो रिसोर्सेज हैं सरकार के उनको गलत दिशा में देने की बात करें।
तीर्थ यात्राओं की जो शुरुआत इसलिए हुई थी कि राष्ट्रीय एकता का भाव बने, राष्ट्रीयता का भाव बने, और ऐसे में हम एपीएल और बीपीएल में बांट के जनता को इस तरह से बांट दें, भेदभाव करना
देखिए, पहली बात तो उसमें सरकार ने कोई अनुदान की बात की है, बाकी कोई जाए किसी प्रतिबंध नहीं है कि बाकी लोग नहीं जा सकते। आज मेरे माता पिता हैं, मेरे पिता की जो जिस तरह की जो पेंशन आती है सब आती है, हम बच्चे भी सामर्थ्यवान हैं, आराम से जा सकते हैं ना। अगर वो चीज़ चार और लोगों को मिलेगा उनके नहीं जाने से तो उस तक पहुंचना चाहिए जो नहीं जा सकता है। इसमें हम एपीएल बीपीएल नहीं बांटते, निश्चित रूप से राष्ट्रीय दर्शन होना चाहिए, तीर्थ स्थानों पर लोग जाएं, इसकी भी शुरुआत होनी चाहिए, जो लोग जाने भी चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ मैं मैंने पहले इस बात को फिर दोहरा रहा हूँ कि मुझे कोई परिवर्तन की जानकारी नहीं, ये मेरा व्यक्तिगत मत है जो मैंने आपके सामने रखा है।
कि आप लंबी छात्र राजनीति के जरिए इस राजनीति में आए और हम सब जानते हैं कि छात्रवृत्ति को लेकर जिस तरह का गबन का मामला, जिस तरह के घालमेल का मामला आता है, उसमें अभी तक कोई सुधार नहीं हुआ। हम सब जानते हैं कि जो एस सी एस टी की जो छात्रवृत्ति है, किस तरह से निजी कॉलेजों के जो ये माफिया हैं, किस तरह से ये लूट खसोट कर रहे हैं, उसको लेकर आपके डिपार्टमेंट ने कुछ।
प्रताप जी, शायद आपको पूरी जानकारी नहीं है। हमने आने के बाद इसको सारे सिस्टम को ऑनलाइन किया है। अब किसी इंस्टीट्यूट को पैसे नहीं जाता, सीधे विद्यार्थी के बैंक अकाउंट में पैसे जाता है, कॉलेज से आता है, सब पहुंचता है। मैं जब आया था तो लगभग लगभग तेरह लाख समथिंग के आसपास स्कॉलरशिप थी। आज सारी इसको हमने अभियान चलाया, 2009 से 13 तक की पेंडेंसी थी। जिस पिछली सरकार की बात कर रहे हैं मैं उसी की पेंडेंसी की बात कर रहा हूँ।
इतनी बड़ी पेंडेंसी उन्होंने छोड़ी। जब मैं, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ जब मैंने आंकड़ा मंगाया कि 2009 में जिस बच्चे ने इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया, आज 2014 में इंजीनियरिंग करके चला गया, अब तक पैसे रोक करके उसकी पढ़ाई पर तो आपने को सरकार ने सहयोग नहीं किया। बहुत बड़ी संख्या में ऐसे विद्यार्थी भी होंगे जिनको स्कॉलरशिप समय पर नहीं मिली, इस कारण पढ़ाई छोड़ के चले गए होंगे। इसलिए मेरे मन को बड़ा इसकी पीड़ा हुई। हमने एक अभियान चलाया। आज की स्थिति है को लगभग कोई छियानवे हज़ार के आसपास पेंडेंसी बची है, जिसमें भी ई वी एस के हैं जिनकी सैंक्शन आ चुकी है, हम कुछ दिन में दे देंगे। Six point four two percent केवल पेंडेंसी बची है, सबको क्लियर कर दिया और उसका सिस्टम ऐसा किया है कि पूरा ऑनलाइन कर दिया। अब किसी तरह के सीधे छात्र के उसमें जाती है, इसमें किसी प्रकार के करप्शन की संभावना खत्म।
अब छात्र को मिलती है सीधे, यानी कि कॉलेजों का भागीदार।
जिन जिन के जो जो इंस्टीट्यूट्स के पहले करप्शन के चार्जेस थे उनको हमने क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन की सैंक्शन जारी कर दी, जो हमारे प्रोफाइल है पिछली सरकार की पेंडिंग पड़ी थी।
एक और आपके डिपार्टमेंट के साथ बड़ा एक बड़ा दाग लगा हुआ है कि समाज कल्याण के छात्रावास बहुत चलते हैं, लेकिन हालात पिछले 60-70 सालों में कोई नहीं बदली है। बिल्कुल हालात, कितने ही मंत्री आ गए, आपकी पार्टी भी सत्ता में आई, लेकिन हालात जस के तस है।
आपकी बात से मैं सहमत हूँ, ये बड़ी चुनौती है और इसको हमने एक चैलेंज के रूप में स्वीकार करके काम शुरू किया है। मैं स्वयं भी लगातार जहाँ जाता हूँ छात्रावासों के दौरे करता हूँ, उनको सुपरवाइज़ करने का काम किया। हमने प्रदेश स्तर के तेरह अधिकारियों का है कि वो नीचे ज़िले तक नीचे तक दौरे करेंगे, ज़िले के अधिकारी नीचे तक जाएंगे और हम एक चेकलिस्ट बनाई है। चेकलिस्ट के आधार पर लोगों से लगातार अपने पोर्टल पर सूचना ले रहे हैं, कर्मचारियों से आज क्या काम किया, कैसे किया, कंप्लेंट हो वो भी लेने की बात करते हैं। सत्रह सौ पचास रुपये प्रति व्यक्ति पहले सरकार अनुदान देती थी, उसको भी बढ़ा करके उन्नीस सौ रुपये हमने कर दिया है। एक तरह से पूरे प्रयास में लग रहे हैं। मुझे लगता है कि अगले कुछ दिन में मेरी कोशिश ये है कि हम कुछ इसमें प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को भी जोड़ेंगे, कुछ एन जी ओज़ को भी जोड़ेंगे, कई ऐसे संगठन हैं जिन्होंने भी कहा है कि हम इस पर काम करेंगे। बहुत बड़ी एक चुनौती है कि इसमें बहुत कई बड़े ब्रिलियंट बच्चे भी रहते हैं। मैं पाली में गया, मैंने पांच बच्चियों को, उस समय छुट्टियां थी, पांच बच्ची थीं, मैंने उनसे पूछा कि उनकी परसेंटेज कितनी है, तो सत्तर परसेंट से पिचासी परसेंट के बीच में उनकी परसेंटेज थी दसवीं क्लास में। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ और मन को पीड़ा भी हुई। इन बच्चों को अगर ठीक से एनवायरनमेंट हम दे देंगे तो शायद इनमें से कोई डॉक्टर निकलेगा, कोई इंजीनियर निकलेगा, कोई आगे जाकर के मंत्री एमएलए बनेगा, कोई वकील बनेगा, प्रोफेसर बनेगा, आईएएस आईपीएस निकलेंगे। तो इसकी चिंता हमने की है, अपने विभाग के सब लोगों से मैंने चर्चा की है कि कहीं ना कहीं हम इसको समाज को इसके साथ जोड़ करके ऐसे सब बच्चों को ढंग का प्रवेश मिले, वातावरण मिले, शिक्षा के क्षेत्र का वातावरण मिले, इसकी हम चिंता करें।
अरुण जी, आपने एनजीओ की बात की, एनजीओ डिपार्टमेंट ही आपका कहलाता है क्योंकि सारे एनजीओ, लेकिन एनजीओ में काफ़ी फर्जीवाड़ा है और एनजीओ फर्जी काफ़ी खड़े हो गए हैं। इस पर चर्चा जारी रखेंगे, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
ब्रेक के बाद aamne samne में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हमारे साथ हैं राजस्थान सरकार के मंत्री Arun Chaturvedi. अरुण जी, बात हो रही थी एनजीओ की। एनजीओ के घालमेल को हमने देखा है कि किस तरह से सरकारी जो धन का दुरुपयोग और किस तरह से फर्जी संस्थान खड़े हो गए। आपका डिपार्टमेंट इस मामले में काफ़ी सुस्त नजर आ रहा है।
देखिए, मैंने हमने कुछ प्रायोरिटी सेक्टर तय किए हैं। मैं जब आया तो विरासत में बहुत सारी कमियां थी। पेंशन की आपने बात की और स्कॉलरशिप की बात की, हॉस्टल हमारे सामने एक बड़ी चुनौती है, ये भी आपने विषय कहा है, कई बार ध्यान में आता है, हमारे ध्यान में तो है विषय, लेकिन इसके ऊपर अभी बहुत ज़्यादा हमने काम करने की शुरुआत अभी नहीं की है। लेकिन आंकड़े इकट्ठे करना, सब करना, इस बात में सीखी। और कोई भी विषय ध्यान में ऐसा आएगा कि किसी एनजीओ ने अगर जिस उद्देश्य से पैसा लिया था उस पर खर्च नहीं किया और कहीं और किसी तरह के डेविएट किया है तो निश्चित रूप से कार्रवाई करेंगे। इसके लिए कई मीटिंग डिपार्टमेंट के लेवल पर अधिकारियों से हुई है और उनके साथ इस दिशा में एक कार्य योजना।
फर्जी पचासों संस्थान जिन्होंने एनजीओ के फर्जी अपने अकाउंट दिखाकर भूमि का आवंटन करा लिया, सरकारी पैसे भी लेते हैं, ऐसे आज भी खड़े हैं, बड़े-बड़े प्रभावशाली लोगों के हैं, वो आज भी खड़े हैं, उनके खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं है। पिछले सरकार में वो लोग मंत्री भी रह गए, लेकिन सारे सब कुछ डॉक्यूमेंट बाहर आए, लेकिन आज भी वो संस्थान खड़े
मैं तो आपके माध्यम से राजस्थान के सब लोगों से आग्रह करूंगा, उनकी जानकारी में कोई भी एनजीओ जो गलत काम कर रहा हो, ठीक तरह से अपने उद्देश्य पर, जिस उद्देश्य के लिए बना है, जिस उद्देश्य के लिए फंडिंग की गई नहीं कर रहा हो, मेरे पास आएगा, मैं निष्पक्ष तरीके से उसकी पूरी जांच कराऊंगा, चाहे कोई कितना भी प्रभावी हो, इसमें किसी प्रकार का असर मेरे पर नहीं पड़ना। जहाँ तक ज़मीन आवंटन का विषय वो मेरे विभाग का नहीं है, इसलिए मेरे पास कोई एक दो कोई सोशल ऑर्गेनाइजेशन ने कॉन्टैक्ट किया कि ज़मीन के लिए रिकमेंड करें, मैंने उनका मैं जांच किया बिना किसी को रिकमेंड नहीं करूँगा, अभी तक मैंने एक को भी नहीं।
हैं। आपके डिपार्टमेंट के बारे में ये कहा जाता है कि आपका डिपार्टमेंट मकड़ जाल है पूरा। कोई भी अच्छा एनजीओ जो समाज सेवा का काम करना चाहता है, उसका ये कहना है कि हम डिपार्टमेंट के साथ मिलके काम इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ के मकड़ जाल में फंसने से अच्छा है कि हम अपना समय समाज में लगाएं और अपना उपयोग जितना कर सकते हैं।
निश्चित रूप से इसके ऊपर हम पूरी एक, एक नीतियाँ बनाएंगे जिसके आधार आधार पर कोई भी अगर ऐसा है जो जिस उद्देश्य को लेकर एनजीओ बनाया उस पर काम नहीं करता तो वो भी एलिमिनेट हो और अच्छे उद्देश्य के लोग आगे आकर के कहीं प्रेरित हों और आगे काम करें। इसके इस तरह की नीतियाँ बना करके हम उनको प्रेरित करने का काम भी करेंगे, वातावरण को ठीक।
अभियान स्वच्छता को लेकर कोई राजस्थान सरकार, आपका डिपार्टमेंट कुछ करने जा
आपको ध्यान होगा कि हमने जो नब्बे दिन की कार्य कार्य योजना बनाई थी उसमें सबसे ज़्यादा एम्फेसाइज किसी ने राजस्थान सरकार ने किया था, सफाई के ऊपर किया, उसके लिए बजट भी दिया। सरकारी भवनों में सब में सफ़ेदी होनी चाहिए, साफ सफाई हो, टॉयलेट ठीक हो, इस बात के लिए पूरा फंड अलॉट करके सफाई के ऊपर सबसे ज़्यादा एम्फेसाइज किया था। और अब भी हम जब भी ये प्रशासन शहरों के संग अभियान के दौरान गाँव में जाते हैं, संभाग के अंदर नीचे भी, उन सब में इस बात पर भी ध्यान करते हैं कि सफाई के लिए जो हमने पैसा दिया था कितना उपयोग हुआ, साफ सफाई हुई या नहीं हुई।
बाकी सरकार ने एक बनाया, जैसे गाँवों की एक चीज़ ध्यान में आती है कि वहाँ बीच की सड़कें जो हैं वहाँ कीचड़ बहुत रहता है, सड़कें नहीं हैं, कच्ची हैं, पानी निकलने की व्यवस्था नहीं है। तो हमने गौरव पथ की योजना दी है कि हर गांव में दो किलोमीटर का गौरव पथ बने, उसको नाली बनेगी तो ड्रेनेज का सिस्टम होगा, तो इससे साफ सफाई की व्यवस्था बनेगी। शौचालय के लिए पैसे देने के बाद दस हज़ार रुपये प्रत्येक घर को शौचालय, और उसका आग्रह लगातार राजस्थान सरकार की तरफ से भी चल रहा है कि सब अधिक से अधिक लोग अपने या सब लोग अपने शौचालय बनाएं। जैसी मोदी जी की अपील है कि देवालय से पहले शौचालय, और उन्होंने कहा इस बात को कि 125 करोड़ लोग अगर साथ चलेंगे तो देश आगे बढ़ेगा। मैं पूरी तरह सहमत हूँ कि हर व्यक्ति अपना इसमें योगदान तय करे कि सफाई मैं देश के लिए नहीं कर रहा, मैं अपने लिए कर रहा हूँ, और मैं कर रहा हूँ तो देश भी आगे बढ़ेगा।
125 करोड़ लोगों का साथ लेना चाहते हैं मोदी जी। दूसरी ओर आपकी सरकार के ही मंत्री ऐसे हैं कि वो कभी टीचर्स को कुछ अनर्गल बोल देते हैं, कभी किसी कर्मचारियों को अनर्गल बोल देते हैं।
प्रताप जी, दोनों चीज़ें कहीं ना कहीं, एक तो पहली बात तो जो विषय आपने कहा, विधानसभा में शिक्षा मंत्री जी ने वर्बटम पढ़ा एसीएस एजुकेशन का श्यामदास अग्रवाल जी का, जो उन्होंने भाषण दिया था, वर्ड टू वर्ड पढ़ा। उसमें जो चीज़ मैंने अखबारों में पढ़ी, आपके चैनल में पढ़ी, वो चीज़ उन शब्दों में नहीं थी विधानसभा में पढ़ी, तो इसलिए मैं उस पर कमेंट नहीं कर। उनका पूरा भाषण देखा जाए तो वो भाव में नहीं था, वो शब्द भी नहीं थे भाषण में।
सचिव की बात तो सही है, सचिव तो
मैं लेकिन मंत्रियों ने भी जो कहा है कहीं ना कहीं देखना पड़ेगा। आज हम ओवरऑल जब परसेप्शन,
जब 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 गुलाब चंद कटारिया जैसे वरिष्ठ मंत्री ये कहते हैं कि जो टीचर्स हैं वो तो अपने दाग के पैसे भी वो सरकार से ले लेते हैं।
मुझे नहीं पता किस परिप्रेक्ष्य मैंने गुलाब जी के भाषण को पढ़ा नहीं है, उन्होंने अखबारों में जरूर पढ़ा था लेकिन पूरे टेक्स्ट को मैंने नहीं पढ़ा और ना मैंने कालीचरण जी के टेक्स्ट को पढ़ा है। ये बात सही है कि राजस्थान में आज शिक्षा व्यवस्था में कमियां खूब हैं, लेकिन इसके आधार पर हम ओवरऑल पूरे शिक्षक सिस्टम सिस्टम को या शिक्षक समुदाय को दोषी नहीं कह सकते। आज भी इन्हीं शिक्षकों के द्वारा अच्छे डॉक्टर निकले हैं, आईएएस निकले हैं, हमारे यहाँ बड़े बड़े ऐसे साइंटिस्ट निकले हैं जो इन्हीं शिक्षकों के द्वारा तैयार किए गए। इसलिए सबको हम एक तरह से कैटेगरी में डाल कर नहीं कह सकते।
जनता अरुण जी कहने लगे हैं कि एक का ये अभिमान है जो भाजपा के नेताओं पर अब सिर चढ़ के बोलने लगा है,
नहीं, विधानसभा के पटल पर गुलाब जी ने कहा, जब बार बार माणक चंद जी विधानसभा सदस्य के नाते एक ही विषय को दोहराते रहे, उन्होंने कहा कि मैं इसकी जांच कराने की पहले बात करूँगा। जब बार बार विषय उन्होंने कहा मैं दबाव के आधार पर कोई निर्णय नहीं करूँगा। और मुझे लगता है कि इसमें अतिशयोक्ति नहीं, नहीं इसमें कोई अतिशयोक्ति मुझे नहीं लगती।
पर शायद लहजा,
क्या कानून अपना काम करेगा और उसमें किसी को बड़ा छोटा नहीं होता, जो उसने भी गलती की है उसके ऊपर कार्रवाई होगी। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर कोई भी कानून ये अनुमति नहीं देता कि हम पुलिस की जीप को जला देंगे, दुकानों को जला देंगे और उसके बाद कार्रवाई की जाए, तो जांच होगी, जांच में जो दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
लेकिन एक विधायक का इस तरह से जनता के पक्ष में, जनता के हित में मांग उठाना और एक मंत्री का इस तरह का जवाब, क्या लगता नहीं है कि जिस बात को लेकर कांग्रेस से नाराज रहते थे आपके नेता, आज वही बातें वो विधानसभा में दोहरा रहे हैं?
देखिए प्रताप जी, ये बात तो मानेंगे ना, हम जब सरकार में बैठे हैं तो हमारा दायित्व तो बनता है कि हम निष्पक्षता के साथ काम करें।
ये तो नहीं हो सकता कि आज अगर Arun Chaturvedi कह रहा है तो गलत भी कह रहा है तो गुलाब जी को मान लेना चाहिए। इस आधार पर निर्णय नहीं होगा। है तो पैरामीटर्स बने हुए हैं सब चीज़ों के, उन पैरामीटर्स के दायरे में ही काम होगा। अगर कोई व्यक्ति, मैं मान के चलूँ कि मैं सरकार का क्योंकि हिस्सा हो गया इसलिए अब सब मेरे हिसाब से होगा, तो ये भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ना सोचता है, ना विधायक सोचता है, ना उसको सोचने का।
अरुण जी, आप तो जयपुर से विधायक हैं और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता जयपुर का ना बहुत ही परेशान है। नगर निगम चुनाव आने वाले हैं और जयपुर की कानून व्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई है। यहाँ कमिश्नरेट का राज है, लेकिन कहीं राज दिखाई नहीं देता। लूट खसोट और बलात्कार खुलेआम हो रहे हैं। लूट के साथ बलात्कार हो गया। आज तक पुलिस सुराग तक नहीं ढूंढ पाई उन चोरों की और लुटेरों की बात तो दूर।
मुझे लगता है कि आपकी बात बिल्कुल ठीक है। पिछले दिनों की कुछ घटनाएँ जो हुई हैं उन्होंने पूरे सब सिस्टम के ऊपर एक चिंता का बात खड़ी की है, लेकिन आज के सामाजिक परिवेश और जो स्थितियाँ हैं सब उनके कारण से, और जो कुछ बन रहा है चाहे मैं स्नैचिंग का होगा सब, वो भी बहुत कुछ जिम्मेदार इस बात के लिए है। जहाँ तक आपने बात की है कार्रवाई नहीं हुई, मुझे लगता है कि जितनी मुझे जानकारी है एक बहुत अच्छे क्लू पुलिस को मिल चुके हैं और शायद बहुत जल्दी काम उनको पकड़ने में भी पुलिस कामयाब।
साफ तौर पे नजर आ रहा है कि जयपुर में कानून व्यवस्था और पुलिस की व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है और केवल
देखिए, एक सिक्के के दो पहलू हैं, ऐसा नहीं है कि कोई नहीं पकड़ा गया हो। बहुत बड़ी बड़ी लूटें भी यहाँ पकड़ी गई हैं, कई मर्डर के केस भी इन्हीं दिनों में इसी पुलिस के द्वारा पकड़े गए हैं। और एक सिस्टम है और आदमी के कहाँ कहाँ भागता है उसको केवल चेस कर सकते हैं और करने के बाद जब मौका लगता है पकड़ के लाने की बात है। इसी राजस्थान पुलिस, जयपुर की पुलिस ने कई कामयाबी भी इन दिनों में हासिल की है। ये बात सही है कि पिछले दिनों की घटनाओं के कारण एक चिंता सबको होती है, हम सबके सामने चुनौती है और हम इसको ठीक करने की दिशा में प्रयास में सब लगे।
पर छः महीने का जो रिकॉर्ड कहता है, क्राइम रिकॉर्ड जो ये कहता है, जयपुर उन गिने चुने भारत के पाँच शहरों में आ चुका है जहां क्राइम पिछले छः महीनों में तेज़ी से बढ़ा है। लूट और बलात्कार की घटनाएं बहुत तेज़ी से बढ़ी हैं।
किसी भी सिस्टम को अपन केवल एक तमगा नहीं लगा सकते कि कोई काम नहीं हो रहा। मैं फिर कह रहा हूँ कि उनका अच्छाइयाँ भी हैं, कमी भी हैं। सिस्टम में जो कमियाँ हैं उनको दूर करके हम कैसे इसको स्ट्रेंथन कर सकते हैं, इस दिशा में हम काम करें।
क्या क्या लगता नहीं है कि पुलिस को जनप्रतिनिधियों के साथ मिलके, जनता के नुमाइंदों के साथ मिलके और समाज के दूसरे लोगों के साथ मिलके अगर बेहतर ढंग से तालमेल से काम करे तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आ सकते हैं?
देखिए, एक चीज़ ध्यान में आएगी जिसको मैंने एक आध कई मौक़ों पर कहा भी है सार्वजनिक स्थानों पर भी, कि हमारे इन्वेस्टिगेशन सिस्टम और लॉ एंड ऑर्डर का सिस्टम ये अलग अलग नहीं है और ये प्रेशर बहुत ज़्यादा पुलिस के ऊपर रहता है। कई बार कई जगह बड़े बड़े कभी कोई कार्यक्रम आ गए, बड़े कुछ आंदोलन आ गए, कुछ आ गए, तो पुलिस का काफ़ी बड़ा लवाजमा उस काम में लग जाता है। इन्वेस्टिगेशन काम सफ़र करता है और इन्वेस्टिगेशन के काम में ज़्यादा लगेगा तो लॉ एंड ऑर्डर पर असर आएगा। इसलिए मुझे लगता है कि इसको पूरा पूरा अलग अलग करना चाहिए। इसी तरह पुलिस का एक जो मुखबिर वाली सिस्टम था वो भी कहीं ना कहीं कमज़ोर हुआ है पिछले कुछ दिनों में, उसको मजबूत करने की ज़रूरत है। पुलिस एक्ट को पास तो हमने कर दिया था, अभी तक लागू नहीं किया अगर राजस्थान में, जो पिछली बीजेपी सरकार में किया था, उसके भी कुछ अच्छी चीज़ें और अगर आवश्यकता लगती है फिर डिबेट हो जाए, लेकिन उसमें जो अच्छी चीज़ें उनको करने की बात है, अच्छे पुलिस के लोगों को मजबूत किया जाए, सिस्टम को और स्ट्रेंथन किया जाए, करने के बाद उनको लेटेस्ट जो इक्विपमेंट्स हैं वो पूरे देने चाहिए और कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन और लॉ एंड ऑर्डर के पार्ट को अलग अलग करना।
जयपुर की सड़कों के हाल बदहाल है। जयपुर की हालत इतनी एक सड़ते हुए सड़ांध भरे शहर जैसी हो चुकी है और जेडीए जो कि यहाँ जिम्मेदार है उसको केवल प्रॉपर्टी डीलिंग के अलावा कोई मतलब नहीं है।
कहीं ना कहीं विरासत देखनी पड़ेगी अपने को कि विरासत में कांग्रेस क्या छोड़ के गई थी। उसमें पूरा जेडीए का खाना कुछ खजाना पूरी तरह खाली था, निगम में कुछ स्थिति छोड़ी नहीं। आज निगम कांग्रेस का है, उनकी कांग्रेस की मेयर है और उसके बाद भी जिस तरह से पाँच साल में जयपुर में नगर निगम चला है वो आपसे भी छुपा हुआ नहीं है, सारे देश ने उसको देखा है। इस प्रकार से हर अधिकारी और मेयर के झगड़े चलते रहे और उसका खामियाजा देश की जनता ने।
पर अरुण जी, कब तक कब तक हम कांग्रेस की सरकार को दोष, नौ महीने गुजर गए,
मैंने इसलिए कहा, मैंने मैंने बात की शुरुआत यहाँ से की है, हम दायित्व उनको नहीं डाल रहे, हमारा दायित्व है और उस दिशा में हम काम शुरू कर रहे हैं। मैंने कहा कि बरसात के बाद शुरू होता है, जल्दी परिणाम आपको दिखेंगे और सड़कों के रिपेयर का, मेंटेनेंस का काम बहुत जल्दी शुरू होने वाला है।
पार्टी का वजूद धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है। पार्टी केवल मंत्रियों के पीछे और विधायकों के पीछे घूमने वाली पार्टी बन के रह गई।
देखिए, एक अंतर तो समझना पड़ेगा, विपक्ष के नाते से हमारा आवाज़ है कि जो आम जन की आवाज़ को हम सड़कों पर उठाएंगे और पूरे पाँच साल में बखूबी इस काम को हमने पूरा किया। हर विषय को जनता के राजस्थान में सब जगह पूरी बखूबी हमने उठाया है। आज हम सरकार में बैठे हैं, हम सड़कों पर नहीं लड़ेंगे, लेकिन अपने जो हमारे सरकार में नुमाइंदे बैठे हैं उनको झकझोरने काम करेंगे और सरकार से निर्णय करा के जनता के हित में काम हो इसको सुनिश्चित कर रहे हैं।
केंद्र में तो मंत्रियों की परफॉर्मेंस का आंकलन शुरू हो गया है, किसकी परफॉर्मेंस कैसी है, लेकिन यहाँ 300 दिन हो गए हैं और मंत्रियों के परफॉर्मेंस को लेकर लोग क्वेश्चन उठाने लगे।
देखिए, परफॉर्मेंस ऐसा शब्द है जो सतत चलता है, दिन प्रतिदिन आदमी के आचरण व्यवहार की चीज़ें, जो सार्वजनिक जीवन में बैठा है वो 24 घंटे अंडर स्कैन होता है। जो सरकार में मंत्री हैं, विधायक हैं, उनके भी 24 घंटे की रिपोर्टिंग सबके पास रहती है, आपके पास भी हमारे पास भी है। इसलिए उसके लिए 100 घंटे, 100 दिन, तीस, तीन सौ दिन के इंतजार करने की जरूरत नहीं है। परफॉर्मेंस पार्टी हमेशा करती रहती है, ध्यान में आती है विषय, जहाँ सावधान करना है, टोकना, वो काम भी हम करते हैं और आगे की चीज़ों के बारे में मार्गदर्शन भी करते रहते हैं, सलाह भी देते हैं।
क्या लगता है कि 300 दिन में तो आप राजस्थान की तस्वीर नहीं बदल पाए, लेकिन आने वाले 300 दिन के लिए कोई जनता से वादा कर सकता?
निश्चित रूप से जिन वादों को लेकर हम आए, हमने पाँच साल का जनता से मैंडेट लिया है और मैं आपको वादा करता हूँ कि बिजली का उत्पादन बढ़ेगा, उसको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को ठीक करेंगे। पीने के पानी के लिए जो हमें पूरी तरह से एकदम बिगड़ा हुआ वातावरण मिला है, हमने कहा कि एक हज़ार गाँवों को हमने आरओ प्लांट लगाने की अभी घोषणा की है और ठीक करने की बात है। नदियों को जोड़ने की बात मुख्यमंत्री जी ने की है, इस दिशा में आगे बढ़ने की बात होगी। पहली बार ऐसा हुआ कि बीस हज़ार किलोमीटर की सड़कें राजस्थान बनाने का संकल्प हमने विधानसभा में बजट के अंदर घोषणा की है उसकी, और राजस्थान में स्टेट हाईवे अथॉरिटी बनाने का भी विधानसभा में घोषणा की है। शिक्षा के क्षेत्र में भी कई बदलावों की बात कर रहे हैं, स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी तरह है। आज विरासत में हमें मिला है कि लगभग लगभग कोई नौ हज़ार से अधिक चिकित्सकों के पद खाली हैं। सात मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा सरकार ने पहले साल में की है।
अगले बार डॉक्टरों की कमी, इन सब जो डॉक्टर निकलेंगे, हर गांव में डॉक्टर पहुंचे, इस बात के लिए जो एक आधारभूत ढांचा खड़ा करने का काम है वो सरकार ने किया है। एक तरह से एक पाँच साल की योजना बना करके सरकार ने काम।
यानी कि आपका वादा है कि आने वाले दिनों में अच्छे दिन आने वाले हैं,
बिल्कुल, मैं कहता हूँ केवल ये बात सही है कि लोगों की इतना अच्छा मैंडेट मिला, इसलिए लोगों की अपेक्षाएं बहुत अधिक हैं और अपेक्षाएं इतनी हैं कि तुरंत रिजल्ट चाहते हैं लोग। लेकिन हमने जो काम के लिए नीतियाँ बनाई हैं, जो योजनाएं बनाई हैं, उनके परिणाम में कुछ समय लगेगा और परिणाम आने के बाद निश्चित रूप से राजस्थान की जनता इस बात के लिए आश्वस्त होगी, जिन वादों को करके आए थे उन वादों को हम पूरा करें।
आने वाले दिनों के लिए अच्छे दिनों का वादा कर रहे हैं। जनता को ये नहीं कहना पड़ेगा कोई लौटा दे मेरे बीते हुए दिन। ये थे राजस्थान सरकार के मंत्री Arun Chaturvedi. अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और हस्ती के साथ।